हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त सौरभ आज एक नई वीडियो के साथ में उपस्थित हुआ हूँ। आज का जो टॉपिक है वो जॉर्ज सिक्स की स्टाम्प से रिलेटेड है, तो उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो आइए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये स्टाम्प टाइप वन की स्टाम्प है, जिसमें जो जॉर्ज सिक्स का पोर्ट्रेट है वो राइट हैंड साइड की तरफ देखते हुए दिखाया गया है। इस स्टाम्प का जो वाटरमार्क है वो मल्टीपल स्टार है, परफोरेशन तेरह पॉइंट पाँच इंटू चौदह है और इसका जो स्टाम्प है उसकी इशू डेट पंद्रह बारह उन्नीस सौ सैंतीस है। ये जो स्टाम्प देख रहे हो आप, ये तीन पाइस की है जिसका डिनोमिनेशन है। इसका कलर स्लेट है, साइज़ दो पॉइंट एक इंटू दो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर है। ये स्टाम्प टाइप वन जो थी वो उन्नीस सौ सैंतीस से उन्नीस सौ चालीस के बीच में छपी थी। अठारह अलग अलग डिफरेंट डिनोमिनेशन की स्टाम्प थी ये, जिसमें से पहली ये चार हैं, तीन पाइस, आधा आना, नौ पाइस और एक आना। ये स्टाम्प 160 स्टाम्प की शीट के रूप में इशू हुई थी। ये दो स्टाम्प हैं, आधा आना की और नौ पाइस की, और इनमें जितने भी स्टाम्प है उनके डिनोमिनेशन के अकॉर्डिंग मैंने ये लिया है। तो इसमें जो डेट है वो ऊपर नीचे हो सकती है। जैसे अब जैसे ये आधा आना की जो स्टाम्प है ये पंद्रह बारह उन्नीस सौ सैंतीस को इशू हुई थी, जिसका कलर रेड ब्राउन था। और जो नौ पाइस की स्टाम्प है वो तेईस अगस्त उन्नीस सौ सैंतीस को हुई थी और उसका जो कलर था वो ग्रीन था। इस सीट पे दो स्टाम्प दिखाई गई है, दोनों एक आने के, एक में सिंगल स्टाम्प है और एक टेट बैच पेयर के रूप में स्टाम्प इशू हुई है। टेट बैच पेयर एक मतलब जैसे सिंगल स्टाम्प और जस्ट उसका ऑपोजिट वो दोनों एक साथ जुड़े हुए हैं। जो सिंगल स्टाम्प है वो तेईस अगस्त उन्नीस सौ सैंतीस को इशू हुई थी 160 स्टाम्प की, और जो कलर है उसका वो कार्माइन है। और जो टेट बैच पेयर के रूप में इशू हुई थी वो 1940 में हुई थी और उसकी शीट पे टोटल स्टाम्प दो सौ छप्पन थी। ये स्टाम्प फर्स्ट इशू का सेकंड टाइप है। इस स्टाइल की टाइप टू की टोटल आठ स्टाम्प इशू हुई थी। उन्नीस सौ सैंतीस से बीच से चालीस के बीच में ही ये स्टाम्प इशू हुई थी। जो सबसे पहले स्टाम्प है वो दो आने की स्टाम्प है और इसका जो कलर है वो वर्मेलाइन है। इस स्टाम्प में एक व्यक्ति द्वारा डाक को ले जाया जा रहा है। इसमें मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट को इन स्टाम्प्स में दिखाया गया है। ये दूसरी स्टाम्प है, दो आना छः पाइस की है, जिसका कलर ब्राइट वॉयलेट है और इसमें एक बैलगाड़ी द्वारा डाक को ले जाते हुए दिखाया गया है। ये स्टाम्प तीन आना की है और इसका जो कलर है वो येलो ग्रीन है। इसमें तांगे द्वारा डाक को ले जाते हुए दिखाया गया है। ये स्टाम्प जो तीन आना छः पाइस की है, जिसका कलर ब्राइट ब्लू है। इस पर एक कैमल के ऊपर डाक को ले जाते हुए दिखाया गया है।
ये स्टाम्प चार आना की स्टाम्प है, जिसका कलर ब्राउन है और इसमें रेलगाड़ी द्वारा डाक को ले जाते हुए दिखाया गया है। ये स्टाम्प छः आने की स्टाम्प है और इसका जो कलर है वो टोटोई टॉर्क्यूज ग्रीन है और इसमें जहाज़ को डाक ले जाते हुए दिखाया गया है। इसके बाद में ये आठ आने की स्टाम्प है और इसका जो कलर है वो स्लेट वॉयलेट है। इसमें एक गाड़ी दिखाई गई है जिस जो इसके ऊपर डाक के पोटले रखे गए हैं और गाड़ी के ऊपर रॉयल मेल लिखा हुआ है। और ये इस स्टाइल की अंतिम डाक टिकट है जिसमें एक प्लेन को दिखाया गया है जो डाक डाक ले जा रहा है। इसका कलर लेक है और इन सभी का जो साइज़ था वो 4.1 point one into two point five centimetre था और इसमें जो King George 6 का फेस है वो राइट हैंड साइड की तरफ दिखाते हुए दिखाया गया है। ये स्टाम्प फर्स्ट इशू का थर्ड टाइप है। इसमें हायर वैल्यूज़ को लिया गया है। इस इस स्टाइल की टोटल छः स्टाम्प इशू हुई थी। एक रुपये, दो रुपये, पाँच रुपये, दस रुपये, पंद्रह रुपये और पच्चीस रुपये। सबसे पहले ये जो पहली स्टाम्प है ये एक रुपये की स्टाम्प है, जिसका साइज़ है वो two point nine into three point four centimetre है और जो कलर है वो ग्रे एंड रेड ब्राउन है। इसका जो इशू डेट है वो पंद्रह बारह उन्नीस सौ सैंतीस है। ये दूसरी स्टाम्प दो रुपये की है, इसका कलर पर्पल एंड ब्राउन है। ये पाँच रुपये और दस रुपये की स्टाम्प है। पाँच रुपये की जो स्टाम्प है उसका कलर ग्रीन एंड ब्लू है और दस रुपये की जो स्टाम्प है उसका कलर पर्पल एंड क्लेरेट है। उसके बाद में ये पंद्रह रुपये और पच्चीस रुपये की स्टाम्प है। पंद्रह रुपये के स्टाम्प का जो कलर है वो ब्राउन एंड ग्रीन है और पच्चीस रुपये के जो स्टाम्प का कलर है वो स्लेट वायलेट एंड पर्पल है। ये स्टाम्प King George 6 का सेकंड इशू है और टाइप फोर है। ये 1940 से 1943 के बीच में 14 डिफरेंट डिनोमिनेशन की स्टाम्प इशू हुई थी। इसमें जो डिज़ाइनिंग है वो पहले के मुताबिक चेंज कर दी गई थी, अलग हो गई थी अब इसमें। और इसका जो परफोरेशन है वो साढ़े तेरह इंटू चौदह ही था। इसका ये जो सबसे पहले आप स्टाम्प देख रहे हो ये तीन पाइस की स्टाम्प है। इसका इशू डेट एक बारह उन्नीस सौ इकतालीस है। कलर स्लेट है और इसका जो साइज़ है वो दो पॉइंट एक इंटू दो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर है। इसके बाद में ये स्टाम्प आधा आना की और नौ पाइस की स्टाम्प है। आधा आना की जो स्टाम्प है उसका कलर पर्पल है और उसका इशू डेट एक दस उन्नीस सौ इकतालीस है। और जो नौ पाइस की स्टाम्प है उसका कलर ग्रीन है और उसका इशू डेट सोलह आठ उन्नीस सौ इकतालीस है। उसके बाद में ये एक आना की स्टाम्प है जिसका कलर कारमाइन है इसके बाद में ये एक आना तीन पाइस की स्टाम्प है। और ये सेकंड इशू का टाइप फाइव है, टोटल टाइप फाइव है। और इसकी डिज़ाइनिंग में भी चेंज कर दिया गया था पहले के हिसाब से। इसका जो कलर है वो येलो ब्राउन है। साइज़ पहले जैसी रखी गई थी। उसके बाद में ये डेढ़ आना की दो स्टाम्प इशू है, जो लिथो एक लिथोग्राफी में और एक टाइपोग्राफी में इशू हुई थी। जो लिथोग्राफी की थी वो इशू डेट बीस पाँच उन्नीस सौ बयालीस की थी और जो टाइपोग्राफी में हुई थी वो उन्नीस सौ तैंतालीस में इशू हुई थी। दोनों का ही कलर जो था वो डल वायलेट था। उसके बाद में ये दो आना की स्टाम्प आती है। दो आने का कलर जो था वो वर्मेलाइन था। ये तीन आना की स्टाम्प है। इसमें भी टाइपोग्राफी और लिथोग्राफी दोनों में इशू हुई थी। मतलब डेढ़ आना में और तीन आना में लिथोग्राफी और टाइपोग्राफी दोनों मेथड से स्टाम्प को प्रिंट किया गया था। जो तीन आना में लिथोग्राफी की स्टाम्प है उसका कलर ब्राइट वायलेट है और लिथोग्राफी की जो इशू डेट है वो पाँच एक उन्नीस सौ इकतालीस है और टाइपोग्राफी की इशू डेट उन्नीस सौ तैंतालीस है। इसके बाद में ये साढ़े तीन आना की स्टाम्प है जिसका कलर ब्राइट ब्लू है। ये सेकंड इशू का टोटल टाइप सिक्स आता है और ये चार अलग अलग डिनोमिनेशन में इशू हुई थी। इसमें डिज़ाइनिंग वापस चेंज कर दी गई थी। जो राजा के पीछे जो चित्र दिखाया गया था उसको हटा दिया गया है। और ये पहली स्टाम्प है, चार आना की स्टाम्प है। इसका इशू डेट पंद्रह पाँच उन्नीस सौ इकतालीस है। कलर ब्राउन है, साइज़ सेम रखा गया इन स्टाम्प का। और ये स्टाम्प छः आने की स्टाम्प है और इसका जो कलर है वो टॉर्क्यूज ग्रीन है और इसकी इशू डेट पंद्रह पाँच उन्नीस सौ इकतालीस है। इसके बाद में ये आठ आना और बारह आना की स्टाम्प है। आठ आने का जो स्टाम्प का कलर है वो स्लेट वायलेट है और बारह आने का जो स्टाम्प का कलर है वो लेक है। इन दोनों के इशू डेट पंद्रह पाँच उन्नीस सौ इकतालीस है। इसके बाद में एक जो टाइप सेकंड था, आठ स्टाम्प इशू हुई थी, उसी स्टाइल में एक बाद में स्टाम्प इशू हुई है सेकंड इशू में। एरोप्लेन की है, सेम सेम डिज़ाइन है, कलर पर्पल है इसका। इसका जो डिनोमिनेशन था वो चौदह आने की स्टाम्प थी। ये स्टाम्प जॉर्ज सिक्स के थर्ड इशू है, टाइप सेवन है। और ये जो स्टाम्प है ये जब एलाइड फोर्सेस थी सेकेंड वर्ल्ड वॉर में, उनकी विक्ट्री के ऊपर इशू की गई थी। सबसे पहले जो स्टाम्प है वो नो पाइस की स्टाम्प है, जिसका कलर येलो ग्रीन है। इसका जो साइज़ था वो चार इंटू तीन सेंटीमीटर था। टोटल चार स्टाम्प चार स्टाम्प के ग्रुप में ये इशू हुई थी। और दो की डेट आठ दो उन्नीस सौ छियालीस है और दो स्टाम्प की डेट दो जनवरी उन्नीस सौ छियालीस है।
इसके बाद में ये डेढ़ आने की स्टाम्प है और इन स्टाम्प का जो मेथड था वो प्रिंटिंग का वो लिथोग्राफी था और इसका जो कलर है वो डल वॉयलेट है। इसके बाद में ये साढ़े तीन आना की और बारह आना की स्टाम्प है। साढ़े तीन आना का जो कलर है वो ब्राइट ब्लू है और बारह आने का कलर है वो क्लेरेट है। ये स्टाम्प फोर्थ इशू है, टाइप एट है। इसमें एक आना तीन पाइस की जो स्टाम्प थी जॉर्ज सिक्स की, उस पर तीन पाइस सरचार्ज करके इसको यूज़ किया गया था और इसका जो कलर था वो येलो ब्राउन था। ये स्टाम्प जो रेगुलर इशू स्टाम्प थी, रेगुलर स्टाम्प थी जॉर्ज सिक्स की, उन्हीं पर सर्विस ओवर ना ओवर प्रिंट करके यूज़ किया गया था। सबसे पहला इशू था ये और 1937 से उन्नीस सौ उनचालीस के बीच में इसको यूज़ किया गया था। इसमें जो लोअर डिनोमिनेशन की वैल्यूज़ थी, आधा आना, नौ पाइस, एक आना, उनमें जो सर्विस लिखा था उसका जो थिकनेस था वो तेरह पॉइंट पाँच एम एम था। ये सबसे पहले जो स्टाम्प है ये आधा आना की स्टाम्प है जिस पे सर्विस ओवर चार्ज है। ये स्टाम्प नौ पाइस की और एक आने की है। नौ पाइस का जो कलर है वो ग्रीन है, एक आने का कलर है वो कारमाइन है। और ये हायर वैल्यू की स्टाम्प्स हैं। इनमें जो सर्विस लिखा था उसका जो थिकनेस था वो 19.5 एम एम था। और इसमें दो स्टाम्प दिखाए गए इस सीट पे, एक रुपये और दो रुपये के। एक रुपये की जो स्टाम्प है वो grey and red brown colour है और दो रुपये की पर्पल एंड ब्राउन कलर है। ये पाँच रुपये और दस रुपये की स्टाम्प है। पाँच रुपये का कलर ग्रीन एंड ब्लू और दस रुपये का पर्पल एंड क्लेरेट है। इसके बाद में ये जॉर्ज फाइव की 1932 में इशू हुई हुई स्टाम्प है, जो एक आना तीन पाइस की थी। तो जो 1932 से 36 के बीच में ही ओवर प्रिंट सर्विस कर दिया गया था इस स्टाम्प के ऊपर, बट उन्नीस सौ उनचालीस में इसको यूज़ किया गया था। इसके इसका सरचार्ज एक आना करके इसके ऊपर सरचार्ज हुआ था और ये यूज़ लिया गया लिया गया था। इसका जो कलर था वो मॉव था और जो मेथड था प्रिंटिंग का वो टाइपोग्राफी था। परफोरेशन चौदह था इसका। ये फर्स्ट रेगुलर इशू था ऑफिशियल स्टाम्प, मतलब इसमें जो सर्विस थी वो स्टाम्प की प्रिंटिंग के साथ में ही थी, ओवर प्रिंट नहीं था। ये उन्नीस सौ उनचालीस से लेकर 1942 के बीच में इशू हुई थी। बारह अलग अलग डिफरेंट डिनोमिनेशन के साथ में ये इशू हुई थी। इसकी जो फर्स्ट स्टाम्प है वो तीन पाइस की है, कलर स्लेट है, साइज़ दो पॉइंट एक इंटू दो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर है। इशू जो डेट है वो एक छः उन्नीस सौ उनचालीस है।
इसके बाद में ये आधे आने की और आधे आने की दो स्टाम्प अलग अलग कलर में इशू हुई थी, पहली पर्पल, दूसरी रेड ब्राउन। जो पर्पल हुई थी वो एक दस उन्नीस सौ बयालीस को इशू हुई थी, जबकि रेड ब्राउन थी वो एक छः उन्नीस सौ उनचालीस को इशू हुई थी। इसके बाद में ये नौ पाइस की और एक आने की स्टाम्प है। नौ पाइस में ग्रीन कलर है, एक आने में कारमाइन कलर है। इसके बाद में ये एक आना तीन पाइस की है, येलो ब्राउन कलर की, और दूसरी डेढ़ आना की है डल वॉयलेट कलर की। इसके बाद में ये दो आना और ढाई आना में है। दो आना में का जो कलर है वो वर्मेलाइन, ढाई आने वाला ब्राइट वॉयलेट। इसके बाद में ये चार आना और आठ आना में है। चार आना में जो है वो ब्राउन है, आठ आने के जो स्टाम्प का कलर है वो स्लेट वॉयलेट है। तो ये वीडियो यहीं समाप्त होती है। तो इस वीडियो की समाप्ति के साथ ही मैं आपको जॉर्ज सिक्स की जो स्टाम्प्स है उसकी कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपको बताना चाहूँगा। इसमें से सबसे फर्स्ट नंबर पे है कि जो भी स्टाम्प इशू हुई थी उसका जो वाटरमार्क था वो मल्टीपल स्टार था, और उन्हीं के साथ में जितनी भी स्टाम्प्स थी वो सब इनवाइटेड वाटरमार्क के साथ भी इशू हुई थी, चाहे वो नॉर्मल हो और सर्विस स्टाम्प हो, दोनों। उसके बाद में अब वाटरमार्क कैसे पता चलेगा? तो वाटरमार्क स्टाम्प को सामने से देखने पर नहीं पता चलता। स्टाम्प का जब बैक साइड देखते हैं तो उसमें पता चलता है कि उसमें वाटरमार्क कौन सा है, स्टार है, इन्वर्टेड स्टार है या अशोकन है, कौन सा है। सेकंड जो पॉइंट है वो ये है कि जब सेकंड वर्ल्ड वार चल रहा था उस टाइम साउथ अफ्रीका ने तीन पाइस की एक स्टाम्प इशू की थी, सीट ऑफ एक सीट में आठ स्टाम्प थी, उसकी जो नॉर्मल साइज़ थी उसको रिड्यूस कर दिया गया था और उसको बैंटम नाम दिया गया था। तो उसी का जो ऐसे है वो इंडिया में बनाया गया था, परंतु सेकंड वर्ल्ड वार जब ख़त्म होने के नज़दीक पहुंचा था तो वो आइडिया जो है वो ड्रॉप कर दिया गया था। और तीसरा जो पॉइंट है वो ये है कि जब जॉर्ज सिक्स की जितनी भी स्टाम्प्स हैं वो गल्फ़ कंट्रीज़ में जैसे बहरीन, कतर, मस्कत, पाकिस्तान और बर्मा में भी इनकी स्टाम्प और प्रिंट होकर गई है। को यहाँ तक देखने के लिए सभी का धन्यवाद। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट ज़रूर करना, अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में और इस वीडियो को लाइक करें।